नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम है Ranjeet और आप देख रहे हैं Agriculture Farming. किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे धान में लगने वाले कीटों के लिए Dupont की Pexalon insecticide के बारे में, जो कि Pexalon ये पौधों के विभिन्न हिस्सों में मौजूद लक्ष्य कीटों को मार देता है। इसके अलावा ये कीटों के खिलाफ शक्तिशाली नियंत्रण प्रदान करता है और चावल की फसलों को कीट पतंगों से बचाता है, मतलब ये फसलों को अच्छे से कवर करके रखता है। तो हम इस वीडियो में Pexalon कीटनाशक के बारे में पूरी डिटेल में बात करेंगे कि Pexalon कीटनाशक में Technical क्या है और ये कैसे काम करता है, इसको धान के अलावा कोई और फसलों में डाल सकते हैं नहीं, और ये कौन-कौन से कीटों को Control करता है, इसकी मात्रा क्या है, इसका Result कितने दिन का है और इसकी कीमत क्या है। तो ये सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। और जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए तो वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के बटन को दबा दीजिए ताकि खेती संबंधी नई नई वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करेंगे Pexalon क्या है। Pexalon एक बहुत ही प्रभावी समाधान है जो फसलों को चूसने वाले कीटों से बचाता है और फसल की सुरक्षा और लाभ प्रदान करता है। और ये वर्ल्ड क्लास तकनीक है जो तेले पर तत्काल और बहुत ही प्रभावी नियंत्रण है। और इसमें Technical है Triflumezopyrim 10% SC। SC का मतलब सस्पेंशन कंसंट्रेट। ये सफ़ेद गाढ़े रंग का होता है और ये translaminar with systemic mode of action वाली इंसेक्टिसाइड है, मतलब ये आसानी से हरी पत्तियों में प्रवेश करता है और पौधों के सभी भागों में पहुंच जाता है, ऊपर और नीचे दोनों तरफ फैलता है। इसके अलावा इसमें root uptake xylem systemic movement भी है, मतलब ये अगर तने में है तो तने से नई पत्तियों तक आ जाता है और ये तने से पत्तियों तक पहुंच सकता है और पत्तियों से तने तक पहुंच सकता है। और ये फसलों में तेज़ी से प्रवेश करता है और ना केवल फसलों को वर्षा प्रतिरोधी होने में सक्षम बनाता है बल्कि एक लंबे समय तक चलने वाला प्रभावी प्रदान करता है। और Pexalon लाभकारी कीटों के लिए बहुत सुरक्षित है, जिससे इसका पर्यावरण पर बहुत ही कम प्रभाव है। इसके अलावा Pexalon को ऐसी फॉर्मुलेशन में तैयार किया गया है जो कि आसानी से पानी में घुल जाता है। और किसान भाइयों, उचित सलाह ये होगी कि धान के गुच्छे पर 5 से 10 भूरे कूदने वाले माहू या कीड़े दिखें तो जल्दी से Pexalon की स्प्रे करा दीजिए। और अगर आपने स्प्रे नहीं की तो फसल की उत्पादन में भारी नुकसान हो सकता है। और Pexalon उपज बढ़ाने के साथ बेहतर फसल सुरक्षा प्रदान करता है। अब बात करते हैं क्यों Pexalon सबसे बढ़िया पसंद किसानों की। पहली बात, तुरंत सुरक्षा देता है, मतलब ये तेज़ी से रोकथाम करता है और कीटों का खाना बंद कर देता है। दूसरी बात, भूरा माहू से पूरी सुरक्षा, मतलब माहू या तेले द्वारा होने वाले नुकसान से बेहतरीन सुरक्षा। तीसरी बात, लंबी अवधि तथा रोकथाम, मतलब ये 21 दिनों तक फसल में सुरक्षा प्रदान करता है। और चौथी बात, ये पर्यावरण के लिए बहुत ही ज़्यादा अनुकूलता प्रदान करता है, मतलब ये रक्षक कीट के लिए बहुत ही सुरक्षित है।
और किसान भाइयों, Pexalon कीटनाशक धान की फसल में brown plant hoppers मतलब भूरा माऊ या भूरा तेला और वाइट बैक प्लांट हॉपर्स मतलब सफ़ेद माऊ या सफ़ेद तेला को प्रभावी ढंग से Control करता है। और Pexalon देता है साफ़ सुथरे हरे भरे स्वस्थ तने, ज़्यादा उत्पादक बालियाँ और बेहतर दाना भराई, क्योंकि ये तेज़ी से पत्तियों और तनों द्वारा पूरे पौधों में फैल जाता है, जिससे फसल की अच्छी पैदावार भी होती है। और Pexalon को पायराक्लास्ट की शक्ति द्वारा प्रयोजित किया गया है। अब बात करते हैं इसकी मात्रा के बारे में। तो किसान भाइयों, इसकी मात्रा है चौरानवे एम एल प्रति एकड़ और आप स्प्रे में डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी लीटर प्रति एकड़ पानी का प्रयोग करें ताकि आपको Result पूरा मिले। और आप Pexalon कीटनाशक का एक फसल में केवल एक बार इस्तेमाल करें। और अब बात करते हैं इसके Result के बारे में। तो इसका Result 21 दिन तक रहता है और इसका पैकिंग साइज आता है चौरानवे एम एल एक एकड़ के लिए, दो सौ पैंतीस एम एल ढाई एकड़ के लिए, चार सौ सत्तर एम एल पाँच एकड़ के लिए और नौ सौ चालीस एम एल दस एकड़ के लिए। और चौरानवे एम एल पैक की कीमत है सोलह सौ रुपये। उम्मीद करता हूँ आप सभी को Dupont की Pexalon कीटनाशक के बारे में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। और किसान भाइयों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।